जो माता है हमारीयम्ना देवी उनका कलिंद नाम, जमन nice जमना ये कैसे पड़ा? एक एक बात बतायी? पूरे चार धाम शृष्टि की बारेवी के बारे में बताया जो आप बारों मैंने आप यहां पर मायमना के दर्शन कर सकते हैं आगरह करना चाहूंगा भारत सरकार से स्वयम प्रदानमंत्री नरेंद्र मोदी जी से किलोमेटर का रास्ता पैदा लेकिन बहुत दुरलब है जब 1998 में नरेंद्र मोदी जी आये थे स्वयम उनके साथ जो है किने अभी किसी दाम से कम लेए स्वयम जगदुदु संक्राचारी नहीं यहां पर मायमना की नाम से उसी मठ्या पर अस्तापना जो कि हर एक विदी पंड़ जी ने बहुत अच्छा बताया एक बात बताई पूरे चार धाम स्रिष्टी की बारे में बताया कि कैसे कैसे शीत का लिन घर हर किसी का एक टाइम के बाद नीचे की तरफ आ जाता है मतलब प्लेन तो नहीं बोला जा सकता कि जहां पे लोगों का आगमन आसानी से हो जो कैसे पड़ा और क्या मानेता आए है किसकी फूत्री थि हैं छंहेकशन जी के बारे में सरप्रत्म नाम जी के बारे में सरप्रत्म मैं आपको जी माने बोलो आदिका तो नहीं को एस तो देखे कितना महत बताया की कैसे कैसे जमना जी नाम पढ़ा कैसे उनको कलिंद परवस्स से लाए गया तो कैसे कलिंद माता उनका नाम पढ़ा भगवान की कितनी किरपा है हमारे पर थोड़ी तोड़ी बारिश होने लगी है तो इस वीडियो को हम अंदर स्टार्ट करते हैं साक्षात मंदिर में माता के पास जाते हैं और इसका आगे का प्रसारण वहां पे करते हैं अब माता के दर्शन करते हैं जो रूप है उसके बारे में समझते हैं और क्या महत्व रखता है इस त कि मैंने आपको जैसे बीदीवत बता है कि यमना जी जो एच चतुरत लक्षमी का जाता है और चौती पत्रानी है भरतमान में गवान कृष्णी की उसी प्रकार यमना जी ये भगवान कृष्णी की तपसे जब की तो अपने रंग रूप सब खो बैट ली और कृष्ण में हो इस सब्सक्राइब का शुड़्द रंगश्याम में एसी खाजवियृवत का जाता है कि इसी यंप जो घंडिवन है उनकी भक्ति के विलाक्षम की यहां वो गई पंड़ जी ने मुझे बहुत अच्छा बताया एक बात बताई कि माता जी का रंग जो वह शाम रंग कैसे पड़ा वह कैसे क्रिशन प्रिया हैं तो इसके बाद हम बात कर लेते हैं पूरे जगत के लिए जगत में लोग रहते हैं उनके लिए कि किस तमय पे उनको आना है तो पंड़ी इसके बारे में थोड़ा चिंतन करेंगे बिलकुल सर पर्थम मैं आपको जहां पर भरतमान में उपस्तितना इस मंदिर के बारे में बता दू यह जो मंदिर है वैसे तुम आने आपको बताया कि 6 मेंने जब कपाट खुलते तो 6 मेंने मायमना की प्रतिमा य दाम आपकार यह कुषी मठ है इसकी अस्ताप्पना इसलिये की गई ताकि सुलब और सरजड़ दंग से यह पाता है तुरिस्त महां अगर इमनोत्री दाम नहीं जा पाता है जा पाता है जा पाता है बावगोली कर इस्तिती खराब होने कारण पुष्टी मार गये जो लोग किसी भी प्रस्थिती में यहां पर आप कर सकते हैं कि अच्छो प्रस्टिती थीक नहीं है प्रस्थिता आपके चैनल के मांध्यम्स से यही आगरह करना चाहूंगा भारत सरकार से स्वयम प्रधान मंत्री नरेंढर मोधी जी से जब 1998 में नरेंद्र मोजी जी आये थे मैं स्वयमुन के साथ जो है इम्नोत्री दाम की प्रयात्रा पे गया था उस समय यहां पे 14 किलोमेटर पैदल चलना पड़ता था हनुमाज चट्टी से पैदल लोग आते थे हनुमाज चट्टी से जो है मात पांच किलोमेटर का रास्ता पैदल लेकिन बहुत दुरलब है मैं चाहतों यहां की रोडों का विस्तार तंसे हो यहां की रोण सुगम बने ताकि मायमना के जो सरदालों है अधिक सी अधिक संख्या में एगर यम्नोत्री भी नहीं जा पाने घरसाली में आकर भी खुशी मट में भी मायमना के तरश्णुक का फुर्ण फल अर्जित कर सकते हैं वहां पर भी यही फल मिलेगा जो आपको यम्नोत्री में मिलेगा यह भी मायमना की गद्धी है तो शाम को आर्थिका के टाइम होता है मंदिर सुबह कितने बजे खुल ज आर्टी सवा साथ बजे का टाइम है आठ बंद हो जाते हैं मायमना जी की आर्थी होने के बाद बंद हो जाते हैं लेकिन क्या है कि लोग बहुत दूर से आते हैं बढ़ा का रहता है तो दस बजे तक बजे तक भी ले जाते हैं तो महारा जी कभी होता ऐसा कि बहुत बीड आती है जब खासकर मई और जून का मैना होता है इसमें जाजा रस रहता है दस सवा दस बजे तक जो ए दर्शन उसके बावजीद भी रहती है हमको मंदिर बंद करना पड़ता है अब यह इस्तिती बर्तमान में जब की रोड़ों की स्तिती खराब है अगर आप रोड़ें बनाईंगे तो उत्राखंड के पूरे भारत सरकार को यहां के जो सरदालू बस्तगण है वो भारत से नहीं अभी तो पूरे विश्वबर से ल video को आते रहते हैं पंडर जी ने divided हमारा के लिए इसके बाद है जी सभुघर बात करते क्रेंते हैं पूजय कर सकते हैं उसका एक थोटा सा पार्ट हम आपको दिखाने वालेगे पंड़ों पास है और ऑनटी हमारे साथ हैं जो की हर एक विदी विधान के साथ माता जी की पूजा अर्चना कराएंगे तो चलिए पंदा जी शुरू करें जया श्रीयमने जया श्रीयमने अब बाया हाथ कीजेगा लेजी और दाइनी हाथ की अनामिकार मद्यमा से जलकवी मंत्रित करके चीटा मारी और पावित्रस्थे अभाई श्या विद्रुबाह मेरी पुंद्री काक्या सरबाब्यम तरस जी तीन आत्मनी दाइने हाथ से पीलिगे और मचुताय नमा केशवाय नमा नाराणय नमा पीलिजेगे अब यमना जी का धियान लगाईए सबसे पहले यमना जी का यमना जी जो है श्याम बढ़न की है और कच्वे पे सवार है दे आने हम समार्वियम ओम चंदन काचिता मारे ओम गंदम दारादुरादसान नित्य पुस्टांकरेशन इस्वरी श्रभूतानाम तम्यों प्रेवेशन नमों दिब्बे महादिब्बे शिवाई सत्नमनों प्रकृति बद्लाय अपनतोस्मियताम चुची मया प्रकृति बढ़ द्यां प्रकृति बद्लाय थेसलें का या नित्य नमों पियर आंप अध्री श्रुच स sufficiently incubation के जल्स मों डियाया से शेफंड थेरखंटसान नमों प्रकृति बद्लानगों जल्लेशन नमों डादीब्बे शित्त्मनों प्रकृति बद्लासादrespond you to'm aECKad Sertarind मी उसommes horse the hour अब आपने उस्पुतो लाए नहीं पाई पंजी पुछ पीछी से में मिल नहीं पाई परियमनाजी से अब चमा प्रात्ना की जहें हमारी मिनो कामना पुर्ण करना यात्रा सपल करना जो बूल चूपोगी चमा करना और गर में और सारे विश्वार में सुकसांति बनाए रख बच्छ पारत्ना कि जहां पूजा इसे अवादान जानामि पूजाम च्रह नहीं प्रमेश्वरी मंत्र ही नंक्रियाही नंब आति ही नंब कुछलेश्वरीत पूजतम्या देवी परिपुर्णम तस्मे रतंपाभं गतम दुखं गतंदार द्रमेश्वरीमे उच्वा तम स तो बड़ी सरलता से और सुद्धता से पंड़ जी ने मिनको मा यमना जी की पूजा अर्चना कराई उसकी बाद पंड़ जी ने कहा कि आपको साथ में परिक्रमा भी करनी है और एक तीन साथ इसका महस समझते हैं प्रतेक दाम का एक महत्तो जैसे मैंने बताया उसी प्रकार प्रतेक देवी देवता की एक परिक्रमा होती है और उसका भी अलग अलग तरीके सी होती है भगवती जो जगदंबा है उसकी भी परिक्रमा एक होती है उसी प्रकार मायमना जो अभी प्रामबा है उसकी परिक्रमा कर्यान होती है मतलब उनकी जितने भगबान सुर्य की चार्द परिकरमा के बराबर गाती मायमना की एक कर्मा का महत्य है मतलब अर्थ होता है कि जो आपने कार्य की है उतने आपकी इस्त। द्यान पूजन के परिकर्मा के बाद ही पूर्ण होता है और जब तक कोई कारे किसी भी धार्मिक कारे की मंदिर की परिकर्मा नहीं हो तब तक कोई भी पूजा पद्धती पूरी नहीं मानी जाती इसलिए परिकर्मा का अपना महत्तो है परिकर्मा के लिए परिकर्मा की जात हरी जैय मुला माता जो ध्यावे फल पावे सब सुख की दाता ओं जैय मुला माता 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 जैय मुला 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 मुला